हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपना यूट्यूब परिवार Mnc Classes में। और अभी की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे हिस्ट्री पेपर चार ऑब्जेक्टिव प्रश्न। कल अट्ठाईस जून को आपको होना है एग्जाम, तो पेपर चार का हम ऑब्जेक्टिव्स का सभी प्रश्न देखने वाले हैं जो एग्जाम में आपका पूछने की काफ़ी संभावना है। ध्यान रखिएगा, कम से कम अगर इस वीडियो से अगर क्वेश्चंस मिलेगा तो कम से कम अगर वीडियो मिले, कम अधिक की बात नहीं करें, अगर कम क्वेश्चंस मिलता है तो आपको कम से कम सात क्वेश्चंस, पाँच से सात क्वेश्चंस आपको इस वीडियो से देखने को मिल जाएगा। क्योंकि होता क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ज़्यादा प्रश्न ही पूछा जाता है। बट यहाँ पे कुछ बात को ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि चौबीस में अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो दो हज़ार बाईस का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ध्यान से आपको देखना चाहिए। तो यहाँ पर है कि द्वितीय अफीम युद्ध का कब प्रारंभ हुआ, तो दूसरा जो है अफीम युद्ध कब प्रारंभ हुआ था, तो ये अठारह सौ छप्पन में हुआ था, ठीक है। आठ अक्टूबर अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अफीम दूसरा युद्ध शुरू हुआ था, यानी अफीम का दूसरा युद्ध। और प्रथम जो युद्ध है वो आपका हुआ था कब, तो अठारह सौ उनचालीस से लेकर के अठारह सौ बयालीस तक। ऑप्शन अगर उनचालीस नहीं मिलता है तो आप चालीस मार सकते हैं कि चालीस में शुरू हुआ और बयालीस में प्रथम अफीम युद्ध खत्म हुआ था। तो यहाँ से आपका दो ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन रहा है। प्रथम अफीम युद्ध कब हुआ था, तो अठारह सौ उनचालीस से अठारह सौ बयालीस। इसमें आप अठारह सौ उनचालीस ऑप्शन में रहता है तो मार सकते हैं, अगर अठारह सौ उनचालीस नहीं मिलता है तो आप अठारह सौ चालीस को भी टिक कर सकते हैं। बाकी द्वितीय अफीम युद्ध की बात करता है तो वहां पे आपको आठ अक्टूबर अठारह सौ छप्पन टिक करना है। अगर तृतीय अफीम युद्ध की बात करता है तो अठारह सौ आपको पचासी टिक कर देना है वहां पे। इस तरह से आपका पहला ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो गया है। दूसरा की बात करते हैं, यहाँ से सब्जेक्टिव प्रश्न भी पूछा गया है, पूछा जाएगा आपके एग्जाम में अफीम युद्ध के बारे में, उन्नीस सौ ग्यारह चीनी क्रांति के बारे में पूछा जाएगा आपको, ठीक है। तो उन्नीस सौ ग्यारह चीनी क्रांति के द्वारा किस राजवंश का अंत हुआ था, यहाँ पर देखिए चिंग राजवंश भी आप कह सकते हैं या मंचू राजवंश, ठीक है। तो मंचू राजवंश का जो है ये खत्मा हो गया था, यानी अंत हो गया था इनका, ठीक है। सी नंबर क्वेश्चन है, बक्सर विद्रोह किस देश में हुआ था। देखिए बक्सर विद्रोह चीन में हुआ था, हालांकि ये बक्सर पड़ता है बिहार में, इससे लोग भारत भी समझ ले समझ लेंगे, लेकिन भारत ऑप्शन में भी आपको नहीं मिल रहा है। इस तरह से याद रखेंगे, बक्सर विद्रोह जो हुआ था ये हुआ था चीन में हुआ था। चलिए आगे बढ़ेंगे, डी नंबर क्वेश्चन। बिल्कुल दिल थाम के बैठे रहिए और इस वीडियो को आगे शेयर करिए, हर एक ग्रुप में भेज दीजिए ताकि सभी को वायरल क्वेश्चन मिल जाए। देखिए इसी क्वेश्चन में हम टिक करके बता देंगे कि आपके क्वेश्चन में यानी प्रश्न पत्र में कौन क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि अगर हम आपको ओरिजिनल प्रश्न अगर आपको दे देंगे तो पता चलेगा एग्जाम ही रद्द हो जाएगा। इसलिए ओरिजिनल प्रश्न का कामना न करें आप लोग तो बेहतर होता है। बस जो टिक करके दे रहे हैं विश्वास के साथ आपका पेपर तीन में भी मिला है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों, और पेपर चार में भी मिल जाएगा, गारंटी एक मिल जाएगा। तो चीन में महाप्रस्थान किराने किसने प्रारंभ किया था, तो ये किया था किसने किया था, तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा चियांग काई सेक ने किया था, ऑप्शन एक हो जाएगा पहला, ठीक है। जापान में मैजी पुनर्स्थापना कब हुआ था, तो अठारह सौ अड़सठ में हुआ था, ऑप्शन नंबर चार आपको मार देना है, ठीक है। जापान में मैजी पुनर् की स्थापना कब हुई।
अगला है, इंडोनेशिया में राष्ट्रीय आंदोलन के नेता कौन थे? तो राष्ट्रीय आंदोलन के नेता जो थे वो कौन थे? सुकर्णो। ध्यान रखिएगा, इंडो इंडोनेशिया में राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में सब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है और ऑब्जेक्टिव में भी पूछा गया, तो इसका नेता कौन थे? तो सुकर्णो के द्वारा जो है राष्ट्रीय आंदोलन का जो है बात छिड़ा गया था। कोरियाई युद्ध सब्जेक्टिव भी पूछा जाता है, कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ बावन मारिएगा आप, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है तो तिरपन मार दीजिए। और उन्नीस सौ तिरपन कोरियाई युद्ध कब शुरू हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन। अगला है, किस संधि में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध को समाप्त किया गया? तो किस संधि के द्वारा समाप्त किया गया था? तो यहाँ पे आप रखेंगे यानदबो संधि हो जाएगा I think, हाँ आपका दो नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है। मुस्तफा कमाल पाशा, ये सब्जेक्टिव प्रश्न भी यहाँ से पूछा जाता है, तो इसका आंसर उन्नीस सौ आपका तेईस मारना है, ठीक है। कमोडोरी पेरी जापान कब पहुंचे थे? अठारह सौ तिरपन में। इस तरह से बाईस का क्वेश्चन पेपर आप समझ गए हैं। आगे बढ़ते हैं, आपका तेईस का देखते हैं। तो दिल थाम के बैठे रहिए, हम दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन पेपर को अब देख रहे हैं। अगर पूरा आपको दस के दस क्वेश्चन सही करना है, यानी बीस में बीस अंक लेना है ऑब्जेक्टिव, तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा। तो दो हज़ार तेईस में जो पहला प्रश्न है क्या है, द्वितीय अफीम युद्ध कब आरंभ हुआ था? हम पहले ही आपको बता दिए थे कब आरंभ हुआ था, तो अठारह सौ पचासी आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे सॉरी छप्पन, तो अठारह सौ छप्पन आपको नहीं मिलता है तो संतावन आपको टिक कर देना है, ठीक है। चलिए, और कब हुआ था? तो आठ अक्टूबर को हुआ था, आठ अक्टूबर अठारह सौ छप्पन। यहाँ आपको संतावन मारना है क्योंकि ऑप्शन में छप्पन कहीं पे भी नहीं है। आगे बढ़ेंगे, दो नंबर है, नानकिंग की संधि पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो याद रखिएगा उनतीस अगस्त अठारह सौ बयालीस, उनतीस अगस्त अठारह सौ बयालीस याद रखेंगे, बयालीस में हुआ था। यहाँ पे अगस्त अगस्त सब कुछ दे दिया है। उन्नीस सौ ग्यारह के चीनी क्रांति के द्वारा किस राजवंश का अंत हुआ था? क्वेश्चन पेपर बाईस में भी आप देख रहे हैं, यहाँ पर मंचू वंश है, ठीक है ना। अगर नहीं रहता है तो शुंग वंश आपको देना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उन्मुक्त द्वार की नीति बनाने में किसकी भूमिका थी? देखिए ये सब प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस है जो हम पहले भी वीडियो का दे चुका हूं, आप लोग देख लीजिए जा करके। और इस वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चंस पेपर भी आगे देने वाले हैं, तो वीडियो को बार बार बोल रहे हैं लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए पार्ट थ्री के लिए भी और बाकी सब सीरीज क्वेश्चन पेपर के लिए भी। और आगे हम बढ़ेंगे, अभी कुछ क्वेश्चंस और आपको देने वाले हैं जो एग्जाम में आएगा। तो उन्मुक्त नीति बनाने में जो है किसका ये था योगदान, बनाने में किसकी मुख्य भूमिका थी? तो यहाँ पर हो जाएगा आपका जॉन है, यहाँ पर थोड़ा मैं भी कंफ्यूज हूँ, हाँ जॉन है हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। बक्सर आंदोलन किस देश में हुआ था? तो ये चीन में आपको याद रखना है। चीन में क्यों हुआ था? तो ईसाई धर्म के विरोध में ये हुआ था, ठीक है, अठारह सौ निन्यानवे के आसपास हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं, आंग्ल जापानी संधि पर हस्ताक्षर कब हुआ था?
तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ दो मारना है। जापान में मैजी की पुनर्स्थापना कब हुई थी? तो पीछे भी आपको देखने को मिला क्वेश्चन, यहाँ पर भी है, तो अठारह सौ तिरसठ आपको क्लिक करना है। इंडोनेशिया में राष्ट्रीय आंदोलन के नेता कौन थे? सुकर्णो, पीछे भी क्वेश्चन पूछा गया और यहाँ पर भी पूछा गया है। तुर्की गणराज्य की घोषणा कब हुई थी? तो यहाँ पे उन्नीस सौ तेईस हो जाएगा आपका। तो देखिए ये सारे प्रश्न जो है पीछे आप बाईस में देखिए पूछा गया है और ये तेईस में भी पूछा गया है, और जो क्वेश्चन तेईस में पूछा गया है वो बाईस में चौबीस में भी पूछने की संभावना है, ठीक है। स्वेज नहर की राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ छप्पन में हुआ है, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में, जिस समय कांग्रेस की सरकार भारत में थी। आगे बढ़ते हैं, कुछ विशेष क्वेश्चन को देखते हैं पेपर चार के लिए जो एग्जाम में छप चुकी है, यानी कल आपको मिल जाएगी। कुओमिंतांग दल का संस्थापक कौन थे? कुओमिंतांग दल के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे आपको रखना है सनातन हो जाएगा, ठीक है। सनातन से जुड़ा क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव में भी पूछा जाएगा। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए वैसे क्वेश्चन बहुत सारा है। द्वितीय अफीम युद्ध है। जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच नंबर, इसको याद रखेंगे आप लोग। जापान का जो है सबसे बड़ा जो है द्वीप है वो आपका है हुन हुनसु हो जाएगा, ठीक है। जापान में शोगुन कौन थे? शोगुन, जापान में शोगुन कौन थे? तो ये थे आपका सैन्य अधिकारी थे। तो इस तरह से ये सारे क्वेश्चन पेपर भी आप देख सकते हैं और इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। एक क्वेश्चन है बारह नंबर में, चीन में मंचू वंश का शासन कब तक रहा? मंचू वंश का वंश का शासन कब तक रहा था? तो उन्नीस सौ बारह तक रहा था, ठीक है। चीनी समाज का स्वरूप क्या था? चौदह नंबर है, चीनी समाज का स्वरूप कैसा था? तो वहाँ का था कि कर्म प्रधान था, कर्म को विशेष बल दिया जाता था, कर्म को। हाँ, आगे है आपका इस तरह का क्वेश्चन पेपर है, तो यहाँ से ये सब क्वेश्चन को भी आप टिक कर सकते हैं, देख सकते हैं। एग्जाम में ये सब प्रश्न भी आने की पूरी संभावना है। तो कुछ क्वेश्चन आपका आंसर हम यहाँ पर आपको टिक कर देते हैं, जैसे कि सोलह में है, पंद्रह में है, चीन की तत्कालीन समाज कितने भागों में विभक्त था? पंद्रह में कितने भागों में विभक्त था? तो ये लगभग दो भागों में। चीन में मंचू वंश का शासन कब समाप्त हुआ? तो मंचू वंश का शासन उन्नीस सौ बारह में खत्म हुआ था, सोलह का आपका हो गया घ। चीन में प्रथम अफीम युद्ध कब हुआ था? तो अठारह सौ उनचालीस, यहाँ ऑप्शन है, मार देंगे उन्नीस अठारह सौ उनचालीस। द्वितीय अफीम युद्ध कब शुरू हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन आपको मारना है। नानकिंग की संधि पर कब हस्ताक्षर हुआ था? तो उनतीस अगस्त अठारह सौ बयालीस आपको याद रखना है। नानकिंग की संधि किसके बीच हुई थी? तो इसको भी याद रखना है, बीस नंबर आपको। ये किसके बीच हुआ था? तो ये चीन और ब्रिटेन के बीच हुआ था। बिल्कुल रूप से हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आता है तो आप आकर के चैनल पर इस वीडियो पे कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी हंड्रेड टेन परसेंट हम पहले बता दिए, पूछा ही जाएगा क्वेश्चन। हांगकांग का द्वीप सदा के लिए अंग्रेजों किसके द्वारा द्वारा किसके द्वारा मिला आ, मिल गया था? तो यहाँ से भी आप क्वेश्चन को याद कर लेंगे, देख लेंगे तो बेहतर होगा। और आगे भी कुछ क्वेश्चन होगा, जैसे कि बाईस नंबर है, अफीमी व्यापार को खुला डॉक जैनिंग की संज्ञा किसने दी? बाईस नंबर क्वेश्चन है, तो बाईस का आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका अमेरिका के द्वारा दिया गया था, ठीक है। इसी प्रकार आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तेईस नंबर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे उन्नीस क्वेश्चन देख लेंगे एक बार। नॉन की संधि ये तो हम पहले ही आपको बता ही दिए। तो इस तरह से सारे क्वेश्चन को आपको टिक कर लेना है, समझ लेना है। और इसको आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो इसका यहाँ पर देखिए बक्सर युद्ध है, ये टिक किया हुआ है, बक्सर आंदोलन कब हुआ था, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन ग दिया हुआ है, इसे क्लिक कर लेना है। अब ये सब क्वेश्चन आपको कहाँ मिलेगा चलिए बता। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने गूगल को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है MNC Classes. जैसे आप गूगल पे इस बात को सर्च करेंगे MNC Classes, फिर आपके सामने नया पेज ओपन होता है। नीचे आएंगे, इस पर एक क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन होता है। इसी में आपको नीचे आ जाना है और नीचे आएंगे तो आपको मॉडल पेपर के अंतर्गत आएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है part two history honours paper चार क्वेश्चन पेपर, परीक्षा में आने वाले सभी प्रश्न यहाँ देखिए, इससे बाहर परीक्षा में नहीं रहेगा। तो इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है पूरा तरह से ये ओपन हो जाएगा। अब नीचे आएंगे तो क्वेश्चन पेपर तीन मिल जाएगा आपका, और उससे भी नीचे आएंगे तो आपको क्वेश्चन पेपर चार मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपको ओरिजिनल क्वेश्चन ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आकर के आप कुछ क्वेश्चन को समझ भी सकते हैं, क्वेश्चन पेपर को समझ भी सकते हैं। और इसको डाउनलोड कैसे करना है, ऑब्जेक्टिव भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा नीचे आने के बाद, ठीक है। ऑब्जेक्टिव कुछ देर में यहाँ पर अपडेट हो जाएगा, तो आप लोग यहाँ पर आकर के ऑब्जेक्टिव चेक कर लीजिएगा। और विशेष जानकारी के लिए आप लोग व्हाट्सअप और टेलीग्राम ज्वाइन होके रहिए, तो काफ़ी जानकारी आपको यहाँ से भी मिल जाएगी। अब इसे डाउनलोड कैसे करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर थ्री डॉट आपको मिलेगा, सबसे ऊपर आप देखेंगे तो थ्री डॉट मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह के पेज ओपन होता है। इसको थोड़ा आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, या तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा या आपको यहाँ पर एक डाउनलोड का आइकन मिलेगा। तो इस डाउनलोड के आइकन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जो है ये पूरा पीडीएफ जो है डाउनलोड हो जाएगा ये, ठीक है। और पूरा पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा तो इसको आप ऑफलाइन में भी देख सकते हैं, बिना नेट के यूज करके भी देख सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। बाकी यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, और कितना प्रश्न पूछा जाता है कल हमको आकर के जरूर मैसेज कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम दूसरे क्वेश्चन पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।